बिहार में सरकार बदली नहीं कि आरोप प्रत्यारोप शुरू हो चुका। अब जो कल दिन तक विपक्ष था, आज वो सत्ता पक्ष में है और वो आरोप लगा रहा है कि बिहार में जितने भी सीबीआई, ईडी और आईटी के टैक्स और छापेमारी पड़ रही है वो सभी केंद्र के सत्तारूढ़ सरकार के तरफ से किया जा रहा है। हमारे साथ केंद्रीय मंत्री अश्विनी चौबे है। सर, अब राजद के तमाम जिन चार नेताओं पे आज ईडी ने छापेमारी की है, वो सीधा आरोप भारतीय जनता पार्टी और केंद्र में जो सरकार है उसके ऊपर लगाया जा रहा है कि उनकी मंशा है सरकार को अस्थिर करने की।
देखिए, ये लोग अब तिलमिला गए हैं कि जो भ्रष्टाचारी है तो उनको तो भ्रष्टाचार की कहानी उन्होंने लिखा है। अब ईडी और सीबीआई ये स्वतंत्र एजेंसी है, ये अपना काम कर रही है, उसमें भारतीय जनता पार्टी सरकार को, किसी सरकार को कोई लेना देना नहीं है। इसलिए ये बेबुनियाद है। इस प्रकार के जो ये बयानबाजी कर रहे हैं, ये जो हल्ला कर रहे हैं, चोर मचाए शोर, हाँ, जस करनी तस भरनी, जैसा कियो वैसा भरना है। जस करनी तस भोग विधाता, नरक जात पाछे पछताता। तो नरक में स्वर्ग थोड़े मिलेगा आपको। इसलिए जो किए हो पाओ, और पूरी तरह से अपने कामों अपने कर्मों की सजा वो तो भुगतना पड़ेगा बाबू। अब बाबूजी ने किया, बेटा जी को भुगतना पड़ करे, हमको बचपन से सता रहे हैं लोग। तो पूछे नहीं, जब पढ़ने का दिन था आपका तो उस समय तो आपको गाली की ट्रेनिंग मिल गई थी, उस समय आपको धन दौलत की ट्रेनिंग मिल गई थी, इसलिए आपने पढ़ाई बंद कर दिया। और आज लोगों को इस प्रकार से गुमराह कर रहे हैं कि हम पर जो है बचपन से बीजेपी के लोग, और यूपीए में जब थे उस समय बाबूजी जेल गए चारा घोटाले में, माताजी मुख्यमंत्री बनी, ये पूछिए ना। इसलिए बीजेपी के ज़माने में हम लोग किसी को तंग करते हैं, लेकिन हाँ, जो जनता के गहरी कमाई को लूटा है उसको जनता सूद लगा करके जो लूटा है उसको लौटाना होगा, सूद लगा के लौटाना होगा।
नीतीश कुमार ने बड़ा बयान दिया विधानसभा के जो अभी सत्र चल रहा है उसमें कि 2005 में जब चुनाव जीता गया था भारतीय जनता पार्टी को, नीतीश कुमार ने अपने चेहरे के बलबूते पे उन्होंने जिताया चुनाव।
भाई उनका चेहरा क्या था? ये तो भगौड़ा आदमी थे। जब इनको पहली बार मुख्यमंत्री बीजेपी ने, अटल जी ने बनाया, और जब ये भाग सात दिन के बाद इन्होंने कहा मैं बिहार के लिए संघर्ष करूंगा, और ये भाग करके फिर नील डाउन होकर के केंद्र में आके मंत्री बन गए, और फिर बीजेपी ने ही इनको मुख्यमंत्री बनाया। ये इनकी क्या औकात थी? अरे इनकी औकात क्या थी? ये जो जीरो टॉलरेंस करप्शन से अब समझ में आ रहा है। और इनको तो ऐसा बगल में बैठा हुआ जो है ना, उसी जो लाठी पिलावन की बात ये करते थे नीतीश बाबू, उसी लाठी से थूरेगा तो इनका दिमाग ठीक हो जाएगा। अब ये रिटायरमेंट के उसमें चले गए, इनको प्रधानमंत्री का सपना, चाचा और भतीजा, ये प्रधानमंत्री का सपना भी भतीजा जी दे रहे हैं।
इतना नहीं, आ, मैं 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 टोकूंगी।
ये प्रधानमंत्री नहीं, अब रिटायर्ड हो गए हैं, अब ये किसी के लायक नहीं है, किसी लायक नहीं है।
नीतीश कुमार ने और एक बड़ा बात दिया कि उनके ऊपर दबाव बनाया गया था बिहार संभालने का और बीजेपी में जो बोलेगा वही केंद्र में आगे बढ़ेगा, इस नीयत से काम होता है। दो बड़े आरोप नीतीश कुमार ने लगाए हैं।
क्या आरोप लगाया?
उन्होंने कहा कि बीजेपी में जो बोलेगा वही केंद्र में बढ़ेगा और उनके ऊपर दबाव बनाया गया था कि वो बिहार का जो डोर है वो अपने हाथ में ले, बिहार को संभाले।
कौन लोग डोर? मैं
बीजेपी ने उनके ऊपर ये दबाव बनाया है कि वो बिहार संभाले, ऐसा उनका आरोप है।
भाई बिहार संभाले मतलब इन्हीं को ने बिहार दिए थे हम लोग, हम लोग बिहार में दिए थे ना, तो बिहार क्यों नहीं संभला इनसे? बिहार तो संभल रहा था, डबल इंजन की सरकार चल रही थी, अब सात इंजन की सरकार बना करके ये बिहार का विकास करेंगे। अब कैसा विकास होगा? मुँहे चित्त गिरेंगे कि पट्ट गिरेंगे? ये तो बिहार की जनता को इन्होंने 25 साल पीछे धकेल दिया।
विजय चौधरी ने आरोप लगाया कि हम भारतीय जनता पार्टी के साथ गए थे तारा और चांद का सपना देखते हुए कि हम बिहार को ऐसा बनाएंगे, लेकिन मिला क्या हाथ में तो रात की काली स्याही।
मुझे लगता है जो सपना इन्होंने देखा था बिहार की जनता को 2005 के बाद जो खुशहाली बिहार में लौटी थी, वो खुशहाली भारतीय जनता पार्टी के कारण लौटी, और वो खुशहाली हमने दिया। वो अपराधी भाग खड़े हो गए थे, भ्रष्टाचारी जेल में बंद हो रहे थे, ये पता नहीं है उनको। और ये बात बीजेपी ने तो आज ऐसा दिया कि आज बिहार की अच्छी सड़कें दौड़ रही है, सड़क, सारे विकास के काम आगे बढ़ रहे थे।
जी। हम्म।
अब देखते हैं सात इंजन की इनकी सरकार जो है वो कितना विकास कर लेती है। और ये पूरी तरह से अपराधियों को, भ्रष्टाचारियों को जो सह देता है वो भी उतने उतने दोषी होता है। और कल होकर के अब तो भ्रष्टाचार का वो जो स्याही है, जिस स्याही से कहते थे कलम की स्याही, अब वहाँ लाठी तेल पिलाई में वो चले गए, लाठी में तेल पिलाने चले गए, तो वो भी कल हो करके जुर्म में जेल जा सकते हैं।
हम्म। आप
भ्रष्टाचार के खिलाफ कोई किसी को बकसने वाला नहीं है। जो लूटा है उसे सूद लगा करके लौटाना होगा।
आप पुराने नेता हैं जिनके ऊपर आज छापेमारी हुई है, चाहे अशफाक करीम हो, फैयाज अहमद हो, सुबोध राय हो, सुनील सिंह हो, इन सभी लोगों को आप बेहद करीब से जानते होंगे।
राजद के नेता हैं, लालू यादव के करीबी हैं और उनके घर पे छापेमारी हुई है। पूरा राजद एकत्र होकर यही सिर्फ एक बात कह रहा है कि हमारे ऊपर विपक्ष का हमला। यही नहीं, गुड़गांव में एक मॉल पे सीबीआई ने कार्रवाई की तो तेजस्वी यादव ने सदन में कहा कि वो मेरा मॉल नहीं है।
और भाई आप छटपटा काहे रहे, तिलमिला काहे रहे? आपका मॉल नहीं, अच्छी बात है, आप उसके लिए जांच चल रहा है, जांच में आ जा कि कोई बात नहीं होनी चाहिए। और जो लोग लूटने वाले हैं, जो शागिर्द हैं, अब जेल में वो गए हुए हैं इनके पीए साहब, सुप्रीमो के पीए, वो सब बता रहा है, सब खगाल रहा है।
जी।
अब जब सही बात आएगा वो सब धन आ जाएगा। इसलिए जनता का गाढ़ी कमाई का पैसा जो लूटने का काम किया है राजद सुप्रीमो ने, और गेट जोड़ करके परिवार को लेकर के भी वो अंतिम तक वही सबको जेल जाने का ही नौबत उन्होंने ले आया है। उनसे पूछिए, उनसे पूछिए ना, आप बीजेपी से क्यों पूछ रहे हो?
एक आखिरी सवाल आपसे, नीतीश कुमार ने कहा दिल्ली वाले जो हैं वो प्रचार खूब करते हैं, काम नहीं करते हैं, भारतीय जनता पार्टी पे उन्होंने अटैक किया। इसके अलावा उन्होंने कहा पटना यूनिवर्सिटी को लेकर लगातार वो मांग कर रहे थे, बीजेपी उस मांग को पूरा नहीं कर रही थी, जबकि केंद्र में उनकी सरकार है। सात निश्चय पे भी भारतीय जनता पार्टी की तरफ से किसी तरीके का कोई प्रतिक्रिया नहीं थी। ये सभी सवाल सदन में लगातार नीतीश कुमार उठा रहे हैं।
ये सारे सदन में जो सवाल उठा है नीतीश बाबू ने, ये इनका थेथरोलॉजी है। ये थेथरोलॉजी जिसको कहते हैं ना, इनको रट, अब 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 इनके पास कोई चारा नहीं बचा है। अब तो इनका किनारा आ गया है और जल्दी किनारा आ जाएगा। और जो बीजेपी ने किया है बिहार के लिए, जो आपको बीजेपी ने जिस प्रकार से आगे बढ़ाया, जो विकास की किरणें आज बीजेपी के कारण बिहार में दिखाई पड़ रहा है, नीतीश बाबू आपने तो बिहार को धक्का दे करके, बिहार को धोखा दे करके, आंख में धूल झोंक करके आप चले गए लाठी पिलावन के साथ। तब लाठी पिलावन के साथ गए और उसी लाठी से बगल वाला ही जब थूरना शुरू करेगा तो आप सीधे वहां से भाग खड़े होइए।
अच्छा, सही में 2005 में नीतीश कुमार आप लोग की नैया पार लगाए थे चुनाव में? उन्होंने तो दावा कर दिया है।
भाई वो नैया आपको मालूम है ना, जब इनको पहली बार सात दिन का मुख्यमंत्री बने थे, अटल जी ने मुख्यमंत्री बनाया जॉर्ज साहब के आग्रह पर, और ये भाग खड़े हो गए। हमको याद है, हम लोग बैठे थे, कई सभाओं में गए थे कि मैं संघर्ष करूंगा।
हाँ।
कहलगांव की सभा में इन्होंने कहा, मैं स्वयं था, और उस समय उन्होंने कहा कि मैं एक एक जिला में जाके संघर्ष करूंगा, आंदोलन करूंगा। और ठीक सतवां दिन के बाद ये दिल्ली में डेरा डाल दिए और रह गए, दिल्ली में बन गए मंत्री।
हाँ।
दिल्ली में डेरा डाल करके, और डेढ़ साल बाद जब वक्त आया, ये लोग वक्त के शौकीन हैं, जब वक्त आया तो फिर गिड़गिड़ा करके आ गए और फिर बिहार ने इनको मुख्यमंत्री का दर्जा दिया बिहार में बनने का।
हाँ। हम्म।
ये तो बिहार के कारण इनकी क्या औकात थी? अरे इनकी औकात क्या थी? बिहार के कारण ये बने। सुशासन बाबू बिहार में अगर कहलाए तो बीजेपी के कारण। अब ये दुशासन बाबू हो गए हैं, सुशासन तो चला गया।
ठीक है, तो नीतीश कुमार अब दुशासन बाबू के नाम से जाने जाएंगे और नीतीश कुमार जो भी बने वो भारतीय जनता पार्टी के बदौलत बने और जो उनके बगल में यानी तेजस्वी यादव जो लाठी पिलावन जैसा अश्विनी चौबे बता रहे थे वो है, अब वो जब उनको थुरेंगे जैसा केंद्रीय मंत्री अश्विनी चौबे ने कहा तब उनके होश ठिकाने आएगी। कैमरा पर्सन अलका के साथ नेहा, जी मीडिया, दिल्ली।